Hello everyone, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ मैथमेटिक्स जितने भी हिंदी मीडियम बोर्ड है और सीबीएसई बोर्ड में, क्योंकि क्वेश्चन मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखे हैं, सो हंड्रेड most important questions को आज हम कवर कर रहे हैं और ये पूरे चैप्टर को मिलाकर है और ये आपके बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस वीडियो को पूरा देखना, बाकी पूरा सिलेबस मैंने करा रखा है, पूरी एनसीईआरटी करा रखी है और एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा रखे हैं, लिंक्स मिल जाएंगे आपको डिस्क्रिप्शन में। चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलना, अगर पसंद ना आए तो डिसलाइक कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, so question one by one हम करेंगे। पहला क्वेश्चन क्या बोला, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे छोटी संयुक्त संख्या है? Which of the following is the smallest composite number. सबसे छोटा कंपोजिट नंबर क्या है? कंपोजिट नंबर वो होते हैं जो खुद से, मतलब कोई नंबर उसको विभाजित कर दे, डिवाइड कर दे, तो उसे हम कंपोजिट नंबर बोलते हैं, संयुक्त संख्या बोलते हैं। तो वन बेटा ना तो कंपोजिट होता है, ठीक है, वन जो होता है बेटा ना ही वो कंपोजिट होता है ना ही प्राइम नंबर होता है, अभाज्य संख्या होती है। ठीक है, दो क्या है, एक अभाज्य संख्या है, तो ये भी नहीं है। तीन भी एक अभाज्य संख्या है, तो तीन अगर चार सबसे छोटी हमारी क्या होती है, कंपोजिट नंबर होती है, संयुक्त संख्या होती है। तो ये क्वेश्चन हमारा आराम से बन गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे पाई एक क्या है? पाई एक, अगर पाई लिखा हुआ आएगा तो आपको लिखना है अपरिमेय संख्या, अगर बाईस बट्टा सात लिखा हुआ आता है तो वो परिमेय संख्या है। ठीक है, तो पाई एक अपरिमेय संख्या है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, एक अपरिमेय संख्या है। कह रहे निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय संख्या है, कौन अपरिमेय संख्या है? ठीक है, तो सरल करके देखते हैं कौन सा अपरिमेय संख्या है। सो अगर आपको देखने को मिल रहा है यहां से तीन का वर्गमूल अंडररूट तीन ही होता है और चार तिया बारह, तो ये आ जाएगा दो अंडररूट तीन। ठीक है, सो अंडररूट तीन से अंडररूट तीन कटा, ये एक बट्टा दो आ गया। ये क्या है, एक परिमेय संख्या है। सात से सात कट जाएगा, अंडररूट एक आएगा, एक एक, ये चीज हो गई। फिर यहाँ देखो अंडररूट दो, दस को लिख सकता हूँ अंडररूट पाँच गुणा अंडररूट दो, दो से दो कट गया, एक बटे अंडररूट पाँच। एक तो परिमेय संख्या है, अंडररूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, तो ये बेटा क्या हो जाएगा, एक अपरिमेय संख्या हो जाएगा। अंडररूट दो गुणा अंडररूट दो, दो, दो क्या होती है बेटा, दो को हम दो बट्टा एक लिख सकते हैं, तो ये भी एक परिमेय संख्या है, ये भी परिमेय संख्या है, ये भी परिमेय संख्या, ये परिमेय संख्या नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो तो वीडियो को एक बार दोबारा जरूर देख लें।
अगला क्वेश्चन बोल रहा है दो संख्याओं के लौसा तथा मौसा बराबर है तो संख्याएं कैसी हैं? प्राइम है, बराबर है, सभाज्य है। देखो दो संख्याओं के अगर लौसा और मौसा अगर बराबर है, सेम टू सेम है, तो दोनों संख्याएं बराबर है, सेम टू सेम है, तो क्या हो जाएगा? बराबर, इक्वल। अगला क्वेश्चन है ज़ीरो पॉइंट टू नाइन। देखो टू नाइन के ऊपर एक रेखा लगी पड़ी है, हैं? ज़ीरो पॉइंट टू नाइन के ऊपर एक क्या लगी पड़ी है? रेखा। जब भी किसी लाइन के ऊपर एक रेखा लग जाए इसका मतलब वहां पर पैटर्न मिल गया हमें, और जब पैटर्न मिल जाता है, इस पैटर्न का मतलब क्या है? ये जो zero zero point two nine लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है बेटा? Two nine two nine two nine बार बार आ रहा है, और इसको हम p बट्टे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। और ये चीज़ अपने कक्षा नौ में ही सीख रखी है। तो बेटा ये एक परिमेय संख्या है, अगर ऑप्शन में लिखा नहीं है तो ये बेटा क्या है? एक परिमेय संख्या। तो कह रहे हैं इसका p बट्टे क्यू में क्या रूप हो सकता है, तो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, इसको आपको x मान लेना है, ठीक है, इसको आपको क्या मान लेना है? x मान लेना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। दो अंकों के ऊपर लगाए तो आपको क्या करना है, सौ से गुणा कर देना है। जैसे सौ से गुणा करोगे सो ये उनतीस दशमलव ये हो जाएगा। समीकरण दो में से फिर एक को घटा देना है, इसमें से आपको इसको घटा देना, सौ में से x घटाओगे निन्यानवे एक्स, ठीक है, इधर और इधर सेम टू सेम, इधर सिर्फ उनतीस बचेगा, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? उनतीस बट्टे निन्यानवे। तो उनतीस बट्टे निन्यानवे कहाँ है लिखा हुआ दिख रहा है आपको? ऑप्शन नंबर डी, ये बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, मैं सॉल्व करके बता रहा हूँ। हाँ, अगला क्वेश्चन है वन माइनस साइन स्क्वायर साठ का मान कितना होगा, ठीक है, वन माइनस साइन स्क्वायर साठ का मान कितना होगा। सो देखो इसका मान हमें निकालना है, सो कैसे निकालेंगे, देखो टेबल पता होनी चाहिए। वन साइन साठ का मान कितना होता है बच्चों? अंडर रूट तीन बट्टे दो, इधर क्या है वर्ग, अंडर रूट तीन का वर्ग तीन, ये चार, लॉस ऑफ चार आ जाएगा, चार कम चार माइनस तीन, आंसर आ जाएगा एक बट्टे चार। सो ऑप्शन नंबर क्या आंसर सही हो जाएगा? सी, एक बटा चार होगा, वन अपॉन फोर होगा, ये हमारा आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहे हैं, कह रहे निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है, किसका दशमलव प्रसार शांत है वो आपको बताना है। शांत जो प्रश्नावली एक दशमलव चार है वो उसमें मैंने पूरा सब कुछ समझा रखा है, अगर आपको नहीं पता आप जाके देख सकते हैं। तो चेक कर लेते हैं, दशमलव प्रसार शांत है नहीं, आपको बट्टे वाला देखना होता है, जो बट्टे में है, जो अपॉन में है, उसका हम क्या करते हैं, प्राइम फैक्टर करते हैं। अगर वो दो गुणा पाँच के रूप में आ जाता है तब तो वो शांत होगा, अन्यथा क्या होगा, शांत होगा, ठीक है। सो पहला वाला देखो, चालीस को लिख सकता हूं मैं आठ पंजे चालीस, आठ को लिख सकता हूँ मैं दो की घात तीन। तो देखो ये दो घट इस रूप में आ गया, ये दो की पावर m गुणा पाँच की घात n के रूप में आ गया। तो जिसके बट्टे वाला इस रूप में आ जाता है वो शांत होता है, तो ये शांत होगा, ठीक है, बाकी शांत नहीं होंगे। दो, अगर सिर्फ दो की घात दो गुणा दो गुणा दो लिखा आता है तब भी शांत होगा, सिर्फ पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच आता है तब भी शांत होगा, दो और पाँच है तब भी शांत होगा, दो और पाँच के अलावा कुछ अन्य संख्याएं आ जाती हैं तब अशांत हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहे हैं निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार अशांत है। ठीक है, किसका दशमलव प्रसार अशांत है वो आपको बताना है। तो देखो बच्चों, जो दो गुणा पाँच के रूप में नहीं होगा वो अशांत होगा, सीधी सी बात है। तो ये वाला शांत हो जाएगा। देखो आठ को मैं लिख सकता हूँ दो की घात तीन, शांत होगा। सो छः बट्टे पंद्रह, छः बट्टे पंद्रह को देखो सही करके लिखो, थोड़ा बहुत सॉल्व कर सकते हैं ना, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, तो ये सिर्फ पाँच की घात एम के रूप में है, तो ये भी शांत है। ठीक है, अब बच रहा है तीन सौ तैंतालीस। ठीक है, तीन सौ तैंतालीस को देख लेते हैं, इसको गुणा करके देख लो, आ, किससे कटेगा, सत चौको अट्ठाईस, नहीं किससे कटेगा सोचना पड़ेगा। ये पाँच सौ बारह, देखो अगर चार ऑप्शन आपके पास है, अगर तीन नहीं हो रही तो चौथा ऑप्शन सही होगा, अगर आपको सही ऑप्शन नहीं मिला है तो गलत ऑप्शन देखो। ठीक है, सो मुझे लग रहा है पाँच सौ बारह का करके देखते हैं जो सरल है। ठीक है, पाँच सौ बारह का काटो, दो दूनी चार, दस हो गया, दो पंजे दस, दो छंग बारह, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह। ठीक है, दो छंग बारह, दो चौके, दो तिया दो दूनी, दो एक कम दो, दो छंग बारह, ठीक है, दो अट्ठे सोलह। तो ये दो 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 की घात में आ जा रहा है। ठीक है, बाकी तो आपको पता ही चल गया। तो ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये आंसर आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे हैं चार सौ के अभाज्य गुणनखंड में पांच का घातांक कितना है। ठीक है, चार सौ को आपका गुणनखंड करना है, चार सौ लिखो, गुणनखंड करो, दो दूनी चार जीरो, दो एक कम जीरो, दो पंजे जीरो, दो दूनी चार, दो पंजे दस। अब कटेगा पाँच से, पाँच बचे पच्चीस, पाँच एक कम पाँच, तो पाँच कितनी बार आया है, पाँच कितनी बार आया है, दो बार आया, तो उसकी घात पता नहीं थी, तो आंसर कितना आ जाएगा दो। आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, दो आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, आराम से हो गया।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बच्चों क्या बोल रहा है कि एक सौ तीस को हम ऐसे लिख सकते हैं ये तथा और एक सौ तीस और पंद्रह का जो है मौसा एक्स वाई के बराबर है, तो एक्स वाई कितना होगा वो आपसे पूछ रहा है। तो थोड़ी सी चीज़ तो आपको पहले भ्रमित करने के लिए दे रखी है कि एक सौ तीस को हम ऐसे लिख सकते हैं, ये आपको दिमाग को डाइवर्ट करने के लिए दे रखा है। तो सीधा सीधा आंसर है कि एक सौ तीस और पंद्रह का जो मौसा होगा ना वही एक्स वाई के बराबर होगा। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये लाइन। सो देखो ऑप्शन में आ जाओ कि एक सौ तीस और पंद्रह, ठीक है, उसका मौसा कितना होगा। अगर एक सौ तीस और पंद्रह का मौसा निकाला जाए, एक सौ तीस अगर इसका फैक्टर करूं तो पाँच दूनी दस, ठीक है, पाँच दूनी दस, पाँच छंग तीस, ठीक है, दो एक कम दो, दो तीन छः, तेरह एक कम तेरह, तो एक सौ तीस को मैं लिख सकता हूँ पाँच गुणा दो गुणा तेरह, ठीक है। फिर पंद्रह को लिख सकता हूँ मैं पाँच तिया पंद्रह, तीन एक कम तीन, ठीक है। सो पंद्रह को लिख सकता हूँ मैं पाँच गुणा तीन, तो जो दोनों में उभयनिष्ठ हो तो वो मौसा होता है, ठीक है। तो जो मौसा हो जाएगा ना बेटा, मौसा एक सौ तीस और उसका मौसा हो जाएगा पाँच। अब आपको देखना है जो ऑप्शंस हमें दिए गए हैं उन ऑप्शंस में से किस ऑप्शंस का मौसा ये आ रहा है वही ऑप्शंस करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसको वो संतुष्ट करना चाहिए। तो देखो पंद्रह को लिख सकता हूँ मैं पाँच गुणा तीन और दस को लिख सकता हूँ मैं पाँच गुणा दो, तो पहला ही जो ऑप्शन है उसका मौसा पाँच आ गया है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, ये हमारा आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे हैं एक सौ पच्चीस का परिमेयकरण गुणांक क्या है कि अंडररूट एक सौ पच्चीस को हम किससे गुणा करें कि ये एक परिमेय संख्या के रूप में आ जाए, ये हमसे बोल रहे हैं। सो देखो एक सौ पच्चीस दे रखा है ना बेटा हमें, तो एक सौ पच्चीस को मैं लिख सकता हूँ पच्चीस गुणा पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है ये पाँच बाहर आ जाएगा अंडररूट पाँच। अब इसको अंडररूट पाँच इसके साथ गुणे में वही चीज़ हमें दिक्कत कर रही है, तो अगर अंडररूट पाँच को मुझे हटाना है तभी ये परिमेय संख्या बनेगा, और उसको हटाने के लिए मुझे कम से कम किससे गुणा करना पड़ेगा, अंडररूट पाँच से, ठीक है, तब जाके ये पाँच होगा, तब जाके ये एक परिमेय संख्या बनेगी, ठीक है। तो मुझे किससे गुणा करना पड़ेगा, अंडररूट पाँच से गुणा करना पड़ेगा, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। कह रहे निम्नलिखित में से कौन सा युग्म एक सहअभाज्य संख्या which of the following pair is a co prime. अब को प्राइम क्या होता है, अगर आपके पास दो संख्याओं की बात कर रहा है, अरे भाई साहब कहाँ क्या हो जा रहा है, ठीक है, देखिए दो संख्याएं की बात कर रहा है ना, अगर आपके पास दो संख्या हैं और उनका अगर एच सी एफ निकालो और वो एक दे दे तो उस दोनों संख्याओं को हम क्या बोलते हैं कि वो दोनों संख्याएं आपस में सहअभाज्य हैं। यानी कि जो ऑप्शंस आपको दे रखे हैं उनका अगर एच सी एफ दे निकालो पेयर्स में और अगर एक दे दे तो वही आपका सही उत्तर दे देगा। सो देखो कौन दे रहा है आपको, एच सी एफ किसका वन आएगा, तेरह पंजे पैंसठ, ये तो कतई नहीं देगा। इक्कीस चौके चौरासी, ये भी नहीं देगा, ठीक है। नौ का देख लो, तीन तिया नौ, ठीक है, और सोलह दो की घात दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह। सो देखो इसमें कुछ भी उभयनिष्ठ नहीं है, ठीक है। जब कुछ भी उभयनिष्ठ ना हो तो एच सी एफ कितना होता है बेटा, नौ और सोलह का एच सी एफ कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है, कुछ भी। तो ये जो नौ और सोलह है, ठीक है, इस ये हमें दे देगा, ये जो संख्या है वो हमारी क्या हो जाएगी, को प्राइम हो जाएंगी, स अभाज्य हो जाएंगी। बड़ी आसानी के साथ हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे हैं रैखिक बहुपद में शून्यकों की संख्या होती है। रैखिक बहुपद जिसकी घात होती है एक, रैखिक का मतलब ही घात एक, ठीक है, और घात एक यानी कि शून्य भी एक, सिंपल, आराम से हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहे हैं, बहुपद x की घात माइनस वन का शून्य क्या है। देखो x की घात क्या बोला है, x की घात ये यानी कि एक बट्टा x, ठीक है, इसकी शून्य हमसे पूछ रहा है कि इसका शून्य क्या होगा, तो ये अपरिभाषित होगा क्योंकि ये बट्टे में x चला गया है ना। अब x का मान अगर आप जीरो मान लोगे, सपोज करो x का मान अगर जीरो हो जाएगा, है ना, तो एक बट्टा जीरो क्या होता है, अपरिभाषित। तो ये जो फलन है ना वो परिभाषित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अपरिभाषित। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किसी द्विघात बहुपद के शून्यक यदि माइनस चार एवं सात है तो द्विघात बहुपद क्या हुआ। देखो शून्यक हमें दे रखे हैं, शून्यक हमें क्या दे रखा है, एक अल्फा दे रखा है, ये माइनस चार, और ये बीटा दे रखा है। तो सूत्र क्या होता है द्विघात बहुपद का, द्विघात बहुपद, इसका हमें शून्यक निकालना है, तो सूत्र होता है एक्स स्क्वायर, ये सूत्र होता है। अल्फा और बीटा दे रखा है, अल्फा दे रखा है माइनस का चार, बीटा दे रखा है सात, ठीक है, माइनस चार और सात, तो सात में से चार घटाएंगे तीन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से माइनस के थ्री एक्स, सात चौके अट्ठाईस, ये हमारा बहुपद आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स माइनस के अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे हैं एक द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग तथा गुणनफल इतना और इतना है, तो द्विघात बहुपद क्या हुआ। अरे भाई इतना आसान क्वेश्चन। देखो पहले योग दे रखा है, यानी कि अल्फा प्लस बीटा ये है और ये अल्फा गुणा बीटा है, द्विघात बहुपद निकालना है। सूत्र क्या होता है, एक्स स्क्वायर शून्यकों का योगफल प्लस शून्यकों का गुणनफल।
योगफल हमें दे रखा है पाँच और गुणनफल हमें दे रखा है छः। सो आंसर हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस के पाँच एक्स प्लस के छः। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इतना आसान है, आप खुद ही देख पा रहे हैं। अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं। हमसे बोल रहे हैं कि यदि बहुपद के शून्यक अल्फा और बीटा है, ठीक है, तो हमें अल्फा गुणा बीटा का मान निकालना है। सो देखो बच्चों, अल्फा गुणा बीटा सूत्र क्या होता है? सूत्र होता है शून्य का गुणनफल यानी कि सी बट्टा ए। तो यहाँ पे देखो बच्चों, ए के जगह पर वाई, इसका गुणांक, बी के जगह पर माइनस के छः और सी के जगह पर आठ है ना, तो रख दो आठ बट्टा एक यानी कि आठ। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे हैं अगर एफ एक्स का मान ये है, ये अगर एफ एक्स है तो एफ वन माइनस का मान कितना होगा। बस जहां जहां एक्स है वहां वहां माइनस के वन रख दो। ठीक, तो ये हो जाएगा तीन गुणा एक माइनस माइनस प्लस के दो, तो तीन एक कम तीन प्लस सात प्लस दो यानी कि बारह। ठीक है, सो आंसर आ जाएगा बारह। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन है कि एक्स स्क्वायर माइनस तीन के शून्य क्या होंगे। ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस तीन के शून्य, शून्य निकालने के लिए इसे जीरो करते हैं, माइनस का तीन के प्लस का तीन, और वर्गमूल निकालने के लिए प्लस माइनस इसका हो जाएगा। सो आंसर आएगा प्लस के अंडर रूट तीन माइनस के अंडर रूट तीन। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से हल कौन सा है। देखो बेटा, हल बताना है, ये ले लेते हैं एक्स। ऑप्शन सही आप कर सकते हो, देखने की भी जरूरत नहीं है। देखो जो सही संतुष्ट करेगा ना वो इसका सही आंसर दे देगा। ये कुछ छुप रहा है क्या यहाँ से? ठीक है, I don't know, option दिख नहीं रहे। पहला वाला ऑप्शन देख लेते हैं। एक्स की जगह पर छः रखें, वाई की जगह पर छः, तो छः दो गुणा छः, छत्तीस में से बारह घटाएंगे तो जीरो तो बिल्कुल नहीं आएगा। ऑप्शन नंबर ए तो नहीं होगा। एक्स के जगह पर दो रखो और वाई के जगह पर दो छः रखो। ठीक है, इसके जगह पर दो रखा, इसके जगह पर बारह माइनस बारह जीरो आ गया। ठीक है, दायां पक्ष बायां पक्ष हल करने पे मुझे दायां पक्ष दे दे रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा।
ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपका सही हो गया। आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहे हैं यदि रेखाएं, ये जो रेखाएं हैं आपकी ये वाली और ये वाली समानांतर है तो P का मान क्या होगा। ठीक है, सो देखो बेटा यहाँ से ए वन बट्टा ए टू निकालेंगे, अभी नहीं, थोड़ा शॉर्टकट हो जा रहा है ये। ए वन कितना है पहले ये देखो चार, बी वन कितना है पी, सी वन प्लस का छः इधर आके माइनस का छः, ए टू बारह एक्स का गुणांक, बी टू now Y का गुणांक, सी टू प्लस की पंद्रह इधर आके माइनस के पंद्रह। ठीक है, समानांतर के लिए क्या होता है बच्चों कि जो A one upon A two होता है वह जो बी वन बट्टा बी टू होता है बराबर नहीं होता है सी वन बट्टा सी टू के। ठीक है, यही होता है, मान रखेंगे A one A two B one B two, चार एक कम चार, चार तीन बारह, तिरछी गुणा करोगे तो देखो यहाँ से क्या आ जाएगा बेटा, तीन एक कम तीन, तीन तीन नौ, पी एक कम पी, तीन एक कम तीन, तो पी का मान कितना आ जाएगा बच्चों, तीन आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे समीकरण के अनगिनत हल हों तो, और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन हर बार बोर्ड एग्जाम में आते ही आते हैं। देखो अनगिनत हल जब होगा तो अनगिनत हल तब होता है जब ए वन बट्टा ए टू बराबर होता है बी वन बट्टा बी टू बराबर होता है सी वन बट्टा सी टू, ये होता है कंडीशन। सो देखो ए वन क्या है, एक्स का गुणांक एक, ए टू कितना है पाँच, बी वन दो, बी टू यहाँ क्या है के, सी वन प्लस का तीन इधर आके माइनस का तीन और प्लस के पंद्रह इधर आके माइनस के पंद्रह। ठीक है, तीनों बराबर है तो इन दोनों को बराबर ले लेते हैं, के एक कम के, दो पंजे दस, सो के का मान कितना होगा दस होगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपका आराम से बन गया। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा द्विघात समीकरण है। ठीक है, द्विघात समीकरण कौन सा है वो आपको बताना है। सो देखिए एक एक करके देखेंगे। ठीक, सो ये तो बिल्कुल नहीं है, हल करोगे तो। अब द्विघात समीकरण वो होती है जिसकी अधिकतम घात दो हो, दो से कम होगा तो भी नहीं होगा, दो से ज्यादा होगा तो भी नहीं होगा, एग्जैक्टली दो होनी चाहिए अधिकतम घात x की या जो भी वेरिएबल दे रखा होगा। ठीक है, इसको अगर हल करेंगे, देखो ये a plus b a minus b के रूप में लिखा है, यानी कि a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, इधर है एक्स स्क्वायर, इधर है ये चीज, इससे ये कटा सेम टू सेम, ये क्या बचा फोर एक्स क्यूब माइनस का टू इधर के प्लस का टू, तो ये x की घात तीन है, तो ये द्विघात समीकरण कतई नहीं होगा। ठीक है, इसको हल करते हैं, ये मुझे लग रहा है कि होगा, देखते हैं। A का वर्ग बी का वर्ग two a b, इधर क्या है थ्री एक्स सात बारह, ठीक है, ये हो रहा है एक्स स्क्वायर, तीन एक्स घट जाएगा तो फिर एक्स बचेगा, चार में से बारह घटाओगे तो माइनस के आठ आ जाएगा। तो ये देखो एक्स की अधिकतम घात कितनी है इसमें, दो है, तो ये दूसरा वाला हो जाएगा, बाकी ये सब नहीं होंगे, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि x की अधिकतम घात इसमें दो है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं द्विघात समीकरण के मूल का सूत्र क्या होगा। देखो क्या होगा सूत्र, अगर इस रूप में होता है, इस रूप में होता है a x square plus b x plus c, है ना, तो x का मान क्या होता है माइनस के b plus minus under root b square minus के four a c upon two a, ये सूत्र होता है। यहाँ a के स्थान पर p है, b के स्थान पर q है और c के स्थान पर r है, रख दो यहाँ पर, ठीक है। सो बी के स्थान पर माइनस का q plus minus q square four p r बट्टे टू पी, ये कहाँ दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आराम से हो गया, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे हैं द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति कैसी होगी, यानी कि जब भी प्रकृति आपसे बोलेगा तो आपको डी निकालना, डिस्क्रिमिनेंट, विविक्तिकर निकालना है। और विविक्तिकर क्या होता है बेटा, डी का फॉर्मूला बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी। ए के स्थान पर छः है, बी के स्थान पर छः है और सी के स्थान पर एक है, तो छः का वर्ग फोर, ए का मान छः, सी का मान एक, छत्तीस चार छंग चौबीस, तो ये आ जाएगा बारह, प्लस के है, ठीक है। जब डी का मान प्लस में आता है तो क्या होता है, अलग अलग मूल आते हैं और मूल होता है वास्तविक। डी का मान अगर जीरो आता है तो मूल वास्तविक होते हैं, दोनों मूल समान होते हैं। अगर डी का मान माइनस में आता है तो कोई वास्तविक मूल नहीं होता है। तो डी का मान प्लस में आए तो वास्तविक मूल है और मूल असमान है, ठीक है, ये ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहे समीकरण के मूलों का योग क्या है। मूलों का योग बोले तो मूलों का योग बोले तो अल्फा प्लस बीटा, सूत्र होता है माइनस के बी बट्टा ए। यहाँ बी के स्थान पर कितना है बेटा, माइनस के अट्ठारह, और ए के स्थान पर कितना है तीन, तीन छंग अट्ठारह, आंसर हो जाएगा छः प्लस के। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं।
कह रहे द्विघात समीकरण के मूल एक दूसरे के व्युत्क्रम होंगे यदि, एक दूसरे के व्युत्क्रम कब होंगे, ठीक है, वो कंडीशन हमें बताने की किस कंडीशन में होंगे। देखो यहाँ ए के स्थान पर ए है, बी के स्थान पर बी है और सी के स्थान पर सी है। अगर पहला मूल अल्फा है तो दूसरा मूल उसका व्युत्क्रम होगा, ठीक है, अल्फा गुणे बीटा, सूत्र क्या होता है सी अपॉन ए, अल्फा से अल्फा घटा सी अपॉन ए, ए एक कम ए बराबर सी। ये तभी हो सकता है जब ए और सी के मान बराबर हो, ए और सी के मान बराबर हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका आराम से बन गया। कह रहे हैं समांतर श्रेणी का पंद्रहवां पद क्या होगा, पंद्रहवां पद, ठीक है। तो ए क्या है हमारे पास इस क्वेश्चन में, पहला पद, डी क्या होता है द्वितीय पद माइनस के प्रथम पद, द्वितीय पद यहाँ एक है और डी यहाँ माइनस के एक बटा दो आ जाएगा। पंद्रहवां पद निकालना है, ए पंद्रहवां पद, सूत्र होता है ए प्लस चौदह डी, है ना, पंद्रह है तो एक कम हो जाएगा। ए का मान क्या है बेटा एक बटा दो, चौदह, डी का मान है यहाँ पर एक बटा दो, दो सत्ते चौदह, एक बट्टे दो माइनस के सात, लॉस आ जाएगा दो, एक एक कम एक, दो सत्ते चौदह, तो ये आ जाएगा माइनस के तेरह बट्टे दो। ठीक, क्या गड़बड़ किया हमने, कुछ तो गड़बड़ किया नहीं है, ठीक है, यहाँ माइनस लगाना भूल गए होंगे, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा समांतर श्रेणी में नहीं है जिसके सार्व जिसके सार्वांतर बराबर नहीं होते वो समांतर श्रेणी में नहीं होती है, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा समांतर श्रेणी में नहीं है। चार के बाद दस है, ठीक है, दस के बाद पंद्रह है, देखो इसमें पहला अंतर कितना है छः का है, फिर इसके अंतर पाँच का है, तो ये तो नहीं है। आठ के बाद चौदह है, चौदह के बाद बीस है, तो आठ और छः चौदह। तो समांतर श्रेणी में कौन सा नहीं है वो हमसे पूछ रहा था, तो ये नहीं है, यानी कि यही आपका सही आंसर हो जाएगा, है ना, ये नहीं है, बाकी तो स्टार्टिंग के तीनों हो जाएंगे। अच्छा, फिर बोला यदि किसी समांतर श्रेणी का पहला पद नौ हो और सार्वांतर माइनस तीन हो तो इसके प्रथम बारह पदों का योगफल क्या होगा। अच्छा, प्रथम बारह पदों का योगफल निकालना है, एस एन सूत्र क्या होता है, एन बट्टा दो two A plus N minus one into D होता है, है ना। सो देखो हमें क्या दे रखा है, प्रथम पद ये ए है, सार्वांतर ये डी है, एन यहाँ पर बारह है, मान रख दो यहाँ पर, D कितना है माइनस के तीन, दो चंग नौ दूनी अट्ठारह, ग्यारह में से बारह में से गया ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस, ठीक है। तेरह में से आठ घटाएंगे पाँच, हाँ, और यहाँ से दो में से एक गया एक, माइनस के पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे, माइनस के नब्बे आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक, आराम से हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। कह रहे हैं श्रेणी का कौन सा पद एक सौ सत्तर है, कौन सा पद एक सौ सत्तर है वो आपको बताना है। कौन सा पद किसके लिए पूछा, एक सौ सत्तर के लिए, यानी कि ये ए एन है। ठीक है बच्चों, पहला पद ए हमारे पास सत्रह है, डी द्वितीय पद माइनस के प्रथम पद, तो ये सत्रह आ जाएगा। ठीक है, और हमें एन निकालना है, कौन सा पद, सूत्र आपको पता होगा ए एन बराबर क्या होता है, a plus n minus one into d. ठीक है, तो ए एन हमारे पास यहाँ पर एक सौ सत्तर है, ए हमारे पास यहाँ पर सत्रह है, एन निकालना है और डी भी हमारे पास सत्रह है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं है। तो इधर आके घटाएंगे, ये आ जाएगा एक सौ तिरसठ, ये सत्रह गुणे में इधर के बट्टे में आ जाएगा, एन माइनस सत्रह नंबर एक सौ तिरसठ, माइनस का वन इधर के प्लस का वन हो जाएगा, तो एन का मान यहाँ से दस आ जाएगा। तो जो दसवां पद है बच्चों वो एक सौ सत्तर होगा इस श्रेणी का। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी हमारा आराम से बन गया। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। कह रहे पदों की संख्या कितनी होगी। ठीक है, ये जो श्रेणी है इसमें कितने पद हैं, कितने पद है यानी कि एन निकालना है, यानी कि ए हमारे यहाँ पर इक्यावन है, अंतिम पद ए एन यहाँ पर छह है, पदों की संख्या यानी कि एन निकालना है। डी क्या होता है, द्वितीय पद माइनस के प्रथम पद यानी कि माइनस के तीन। आपको ए एन बराबर पता है, ए एन बराबर होता है a plus n minus one into d. ठीक है, ए एन कितना हमारे पास यहाँ पर छः है, प्रथम पद इक्यावन, एन माइनस वन डी हमारे पास माइनस के तीन। ठीक है, सो ये घटाओगे तो इक्यावन में से छः घटाओ, माइनस यहाँ लगा दो तो ठीक है, तो ये आ जाएगा माइनस के पैंतालीस और ये माइनस का तीन इधर के अपॉन में आ जाएगा। ठीक है, माइनस से माइनस कटा, तीन एक कम तीन, तीन बचे पंद्रह, माइनस का एक इधर के प्लस का एक, एन, एन का मान कितना आ जाएगा बच्चों सोलह। तो इस श्रेणी में कितने पद हैं बच्चों, सोलह पद हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपल, आराम से हो गया।
कह रहे हैं जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं की संख्या कितनी है, तो ये बच्चा बच्चा बोल देगा, इसे हल करने की भी जरूरत नहीं है। ठीक है, जीरो से पचास के बीच पच्चीस विषम संख्या होती है, पच्चीस विषम संख्या होती है, सो आंसर आ जाएगा पच्चीस। ठीक है, आंसर कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। करके देखना चाहो तो देख सकते हो। ठीक है, प्रथम संख्या आपकी एक होगी, अंतिम संख्या आपकी उनचास हो जाएगी और डी भी आपका दो हो जाएगा। फिर सूत्र लगा के देख लेना, पच्चीस आएगा। अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे हैं ए बी सी जिसमें बी कोण समकोण है, एक त्रिभुज बनाना है जिसमें बी कोण समकोण है, अगर ये बी है, यहाँ ए होगा, यहाँ सी होगा। ठीक है, फिर हमसे क्या बोला है कि ए बी का मान अंडररूट पंद्रह सेंटीमीटर है। ठीक है, ए बी का मान अंडररूट पंद्रह सेंटीमीटर है। ठीक है, बी सी का मान एक है तो और ए सी का मान चार सेंटीमीटर है, तो टेन का मान किसके बराबर होगा? ठीक है, टेन ए का मान किसके बराबर होगा, ए का मान। ठीक है, जिस एंगल के लिए बोलते हैं बेटा उसके सामने वाली भुजा हमेशा क्या होती है, लंब होती है। ये लंब हो जाएगा। कर्ण हमेशा फिक्स होता है, ये कर्ण है, अगर ये लंब है ये कर्ण है तो इसे हो जाए, ये बनेगा आधार। हमसे बोल रहा है टेन थीटा, ठीक है, टेन ए क्या होता है सूत्र बेटा, लंब बट्टे आधार। लंब कितना है यहाँ पर एक, आधार कितना है अंडररूट पंद्रह। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा एक बट्टे अंडररूट पंद्रह। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको याद रखने का ट्रिक भी पता होगा, ट्रिक पता है ना, लाला आम लाया कच्चा कच्चा आम, साइन कॉस टेन, नीचे से कॉसेक सेक कॉट, तो लंब बट्टे आधार आपका क्या होगा टेन थीटा। ये शॉर्टकट मैंने सिखा रखा था आपको चैप्टर नंबर आठवें में, ठीक है, वहां सब मैंने पढ़ा रखा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे हैं यदि कॉसेक, अगर आप ध्यान से देख रहे हैं तो ये सारी चीजें आपके चैप्टर वाइज एम सी क्यूज के फॉर्म में आ रही हैं, एक के बाद एक चैप्टर के हिसाब से आ रही है। ठीक है, कह रहे हैं यदि कॉसेक फाई का मान के हो तो कॉस फाई का मान क्या होगा, ये हमसे बोल रहे हैं कॉसेक। ठीक है, देखो कॉसेक हमें दे रखा है के, ठीक है, तो कॉसेक का उल्टा वह कॉसेक को लिख सकते हैं वन अपॉन साइन फाई, ये हमारे पास के है, तिरछे गुणा कर देंगे ठीक है, आ, तो साइन फाई का मान क्या हो जाएगा, साइन फाई का मान हो जाएगा वन अपॉन के, लेकिन हमें साइन फाई नहीं निकालना है, हमें कॉस फाई निकालना है। तो कॉस का सूत्र क्या होता है बेटा, कॉस फाई, ये हो जाएगा one minus sine square phi, ये सूत्र होता है। साइन ये है एक बट्टे में के, इसका स्क्वायर कर दो, सो ये आ जाएगा वन, वन का स्क्वायर वन, के का स्क्वायर के स्क्वायर। क्या ये चीज़ है? नहीं, इसको और सरल किया गया है, थोड़ा और सरल करते हैं, के स्क्वायर, तो ये आ जाएगा के स्क्वायर माइनस के वन। ठीक है, सो ये ऊपर अंडर रूट आ जाएगा के स्क्वायर माइनस के वन और के स्क्वायर अंडर रूट से बाहर आके ये आ जाएगा, तो ये आंसर आएगा अंडर रूट के अंदर के स्क्वायर माइनस वन बट्टे में के। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, आराम से हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं आप। कह रहे हैं एक बट्टा सेक किसके बराबर होता है, तो बच्चे बच्चे को पता है कि एक बट्टा सेक सूत्र होता है, यहाँ पर एंगल फाई है तो फाई लिख देंगे, कॉस फाई के बराबर होगा। ठीक है, देखो एम सी क्यू सारे ही सिंपल है, बस शर्त यही है कि आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ रखे हो। अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ रखे हो तो हर एक एम सी क्यू बहुत ईजी है। ठीक है, तो कह रहे हैं कॉट एक्स गुणा टेन एक्स का मान किसके बराबर होता है, तो बच्चों एक के बराबर होता है। लगे हाथ में और भी बता दूं, साइन एक्स गुणा कॉसेक एक्स इसका मान भी एक होता है, और कॉस एक्स गुणा सेक एक्स इसका मान भी एक होता है। ठीक है, ये सब मैंने पढ़ा रखा है चैप्टर्स में। जब अगर आपने मेरी एन सी ई आर टी वीडियो सारी देखी है ना, तो वहाँ पर मैं सिर्फ एन सी ई आर टी क्वेश्चन ही नहीं कराता, मैं हर एक बेसिक चीज़ को समझाता हूँ पहले, उसके बाद बाकी चीज़ों को बताता हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। करें कॉस फाई का मान एक बट्टे दो हो तो कॉसेक फाई का मान क्या होगा। ठीक है, कॉसेक फाई का मान क्या होगा। सो देखो मैं क्या क्या करूँ, कॉसेक साइन का व्युत्क्रम होता है, तो पहले मैं साइन का मान निकाल लेता हूँ। ठीक है, तो देखो बच्चों साइन फाई, साइन फाई का मान हो, फॉर्मूला होता है one minus cos square phi, है ना। तो कॉस फाई दे रखा है मैं एक बट्टा दो, स्क्वायर कर देंगे, वन का स्क्वायर वन, दो का स्क्वायर चार, तो यहाँ से आ जाएगा चार माइनस एक बट्टे चार, यानी कि ये आ जाएगा अंडर रूट तीन बटे चार, अंडर रूट तीन का स्क्वायर रूट अंडर रूट तीन, चार का वर्गमूल दो। ठीक है, ये साइन फाई आ गया। हमें निकालना है कॉसेक फाई। कॉसेक फाई होता है एक बट्टे साइन फाई। ठीक है, मतलब इसका उल्टा कर दो, दो ऊपर आ जाएगा, अंडर रूट तीन नीचे आ जाएगा। ठीक है, इसका व्युत्क्रम कर देंगे तो हमें कॉसेक मिल जाएगा दो बट्टे अंडर रूट तीन। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल संतुष्ट हो जाएगा, सही हो जाएगा, आराम से हो गया है कि नहीं।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे हैं यदि फाई का मान पैंतालीस डिग्री है तो इसका मान क्या होगा। वही त्रिकोणमिति का टेबल आपको पता होना चाहिए तभी निकाल पाओगे। सेक पैंतालीस और कॉसेक पैंतालीस, ठीक है। सेक पैंतालीस, सेक कॉसेक का उल्टा होता है। सेक पैंतालीस का मान होता है एक बटे अंडर रूट दो, तो इसका हो जाएगा अंडर रूट दो। कॉसेक पैंतालीस, साइन पैंतालीस का मान कितना होता है, एक बटे अंडर रूट दो, एक बटे अंडर रूट का व्युत्क्रम दो, तो यह आ जाएगा आंसर दो अंडर रूट दो। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, आराम से हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे हैं इसका मान किसके बराबर होगा। सो देखो बच्चों, माइनस का तीन इधर आके प्लस का तीन, ये गुणे में इधर आके बट्टे में आ जाएगा। तीन को लिख सकता हूं मैं अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट तीन, बट्टे में अंडर रूट तीन, इससे ये काटा, अंडर रूट तीन बचा। अब इधर टेन है तो इसका मान भी टेन में सोचो, टेन साठ का मान होता है बच्चों, टेन से टेन हट जाएगा, ए का मान कितना आ जाएगा साठ डिग्री, ए का मान कितना आ जाएगा साठ डिग्री। तो आंसर कितना है बच्चों, ए का मान निकालना था हमें, साठ डिग्री आ जाएगा। सिंपल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे हैं इसका मान क्या है। ठीक है, सो आप देखें पैंतीस और, ठीक है, पैंतीस और पचपन को जोड़ेंगे तो एक आता है और नब्बे आता है। ठीक है, जब किसी दोनों एंगलों को आप जोड़ रहे हो और बट्टे में है, है ना, बट्टे में है, तो इसका हल करने पे एक आएगा, इसको और इसको हल करोगे एक आएगा, ऊपर स्क्वायर है तो एक का वर्ग क्या हो जाएगा एक। शॉर्ट ट्रिक से बताया मैंने जानबूझकर, बाकी लॉन्ग में एन सी ई आर टी में करा रखा है, यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक ही बताना सही रहेगा। तो आंसर आ जाएगा सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। कह रहे किसका मान सबसे अधिक है, तो देखते हैं किसका मान सबसे अधिक आता है। साइन पैंतालीस का मान, कॉस पैंतालीस का मान होता है एक बट्टे अंडर रूट दो। ये क्या लिखा है, साइन जीरो होगा, साइन जीरो का मान जीरो, कॉट पैंतालीस का मान एक, कॉस साठ का मान एक बट्टे अंडर रूट दो, कॉस साठ ना, कॉस साठ का मान एक बट्टे दो। ठीक है, ठीक है, ये चीज़ है। तो सबसे बड़ा मान पूछा था, तो सबसे बड़ा मान ये हो जाएगा सी। ठीक है, मैक्सिमम वैल्यू। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। साइन तीस का मान क्या है, साइन तीस का मान एक बट्टे दो होता है, बच्चे बच्चे को पता है।
आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, cos square theta minus one. देखो आपने one minus sine square theta पढ़ा होगा, ये क्या आ गया कॉस स्क्वायर थीटा। सो देखो यहाँ से क्या ले लो, माइनस माइनस ले लो, तो ये प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा। और आपको इसका सूत्र पता है क्या होता है, sine square theta. So answer आ जाएगा माइनस के साइन स्क्वायर थीटा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहे हैं इसका मान क्या होगा, ठीक है, इसका मान क्या होगा, one minus sec square theta क्या होता है, तो आपको पता होगा one plus tan square theta sec square theta के बराबर होता है। तो सेक स्क्वायर इधर आ गया तो वो उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस के टेन स्क्वायर थीटा। किसके बराबर होता है ये, माइनस के टेन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। और यहाँ क्या लिखा है, कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो टेन स्क्वायर थीटा गुणा कॉट स्क्वायर थीटा, आपको पता होगा कॉट थीटा को लिख सकता हूँ मैं वन बट्टा टेन, ठीक है, लिख सकता हूँ। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन बट्टा टेन थीटा का स्क्वायर, इसका मतलब है एक का वर्ग एक और ये हो जाएगा स्क्वायर, इससे ये कटा तो आंसर आ जाएगा माइनस के एक। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी हमारा आराम से बन गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, साइन अल्फा गुणा कॉट अल्फा का मान क्या होगा, ये आपसे पूछ रहे हैं कि साइन अल्फा, देखो साइन अल्फा साइन अल्फा है, कॉट अल्फा को मैं लिख सकता हूँ कॉस अल्फा बट्टे साइन अल्फा, साइन अल्फा से साइन अल्फा कैंसिल, तो आंसर आ जाएगा cos alpha. Option number B हमारा सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, कह रहे हैं यदि क्या ये यदि थीटा बट्टे पाँच बारह डिग्री के बराबर हो तो तीन गुणा कॉसेक स्क्वायर थीटा किसका बराबर होगा, बारह पंजे साठ, थीटा का मान हो गया साठ डिग्री। यहाँ रखना है कॉसेक स्क्वायर है ना, तो कॉसेक साठ डिग्री स्क्वायर तो स्क्वायर लगा दो, कॉसेक साठ, साइन साठ का मान होता है अंडर रूट तीन बटा दो, यानी कि दो बटा अंडर रूट तीन, स्क्वायर है स्क्वायर लगा दो, दो का वर्ग चार, यहाँ से तीन बचेगा, अंडर रूट का वर्ग करने पर अंडर रूट हट जाता है, सो आंसर आ गया चार। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट। कह रहे हैं sine x minus sine square x one minus ये है तो इसका मान क्या होगा।
ठीक है, इसका मान क्या होगा। सो देखिए इसका मान क्या होगा वो हम देखते हैं। यहाँ से अगर आप देखोगे तो कॉस स्क्वायर एक्स कॉमन है, तो यहाँ से आ सकता है one plus cos square x, ठीक है, ये चीज़ें। अब यहाँ से देखो, हाँ तो यहाँ पर हमारे पास क्या है बच्चों, sine x plus sine square x one के बराबर है, तो साइन एक्स ये माइनस साइन स्क्वायर इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, one minus sine square x क्या होता है, कॉस स्क्वायर एक्स होता है, ठीक है। सो साइन एक्स की जगह पे मैं कॉस स्क्वायर एक्स रख सकता हूँ, ठीक है, या फिर कॉस स्क्वायर एक्स की जगह पर मैं साइन एक्स रख सकता हूँ, ठीक है, कॉस स्क्वायर एक्स की जगह पर मैं साइन एक्स रख सकता हूँ। ओके, सो इसका उपयोग कहाँ पे क्या किया जाए, कैसे करें, cos square x plus cos की पावर फोर एक्स है ना, तो ठीक है, आ, ये चीज़ आई है। अब क्या उपयोग में लाया जा सकता है, क्या उपयोग में लाया जा सकता है, देखो cos square x, cos square x की जगह पर मैं साइन एक्स रख सकता हूँ, ठीक है, यहाँ पर साइन एक्स रख सकता हूँ, और कॉस की पावर फोर एक्स की जगह पर मैं, हाँ इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, कॉस स्क्वायर एक्स की इस, ऐसा, तो ये साइन एक्स इसके जगह पर मैं रख सकता हूँ साइन एक्स, और यहाँ पर हो जाएगा इसका वर्ग, तो साइन एक्स ये हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स, और इसका मान मुझे क्या दे रखा है, एक। सो आंसर क्या हो जाएगा, एक। सिंपल, थोड़ा सा दिमाग दौड़ाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। कह रहे हैं निम्नलिखित में कौन सा कॉसेक साठ के बराबर है। कॉसेक साठ डिग्री का मान क्या होता है बच्चों, कॉसेक साठ यानी कि साइन साठ का व्युत्क्रम, कॉसेक साठ का मान होता है दो बट्टे अंडर रूट तीन। अब आपको सोचना है कि दो बट्टे अंडर रूट तीन किसका होता है, ये आपसे पूछ रहे हैं। देखो टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होता है, कॉट तीस का मान, हाँ कॉट तीस का मान अंडर रूट तीन होता है, ठीक है, साइन साठ का मान अंडर रूट तीन बट्टे दो होता है। सो ये तीन नहीं है तो क्लियरली सेक तीस का मान दो बट्टे अंडर रूट तीन होता है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है।
कह रहे हैं यदि cosec theta minus cot theta का मान x के बराबर है, ठीक है, तो cosec theta किसके बराबर होगा? क्लियर, ये हमसे पूछा जा रहा है कि cosec theta minus cot theta का x के बराबर है। सो आपको पता होगा एक चीज, हाँ, cosec और cot में बात हो रही ना, तो किसके बराबर होगा आपको पता होगा, one plus cot square theta किसके बराबर होता है, cosec square theta के बराबर होता है, है ना। तो cosec square theta ये चीज़ इधर आ जाएगी, तो कॉट कॉट लिखना है, इसका मान एक के बराबर होता है। तो ये किस रूप में है, A square minus B square के रूप में है, आपको पता होगा। ये इसको मैं लिख सकता हूँ A plus B A minus B लिख सकता हूँ, है कि नहीं। ये इधर एक है, सो इसको मैं लिख देता हूँ cosec theta plus cot theta गुणे में कॉसेक थीटा माइनस के कॉट थीटा, इसे ऐसे लिख सकता हूँ। इसका मान मुझे x दे रखा है, तो ये x गुणे में इधर आके क्या हो जाएगा, बट्टे में हो जाएगा। तो cosec theta plus cot theta का मान एक बट्टे x आ गया। ये समीकरण नंबर दो है और ये समीकरण नंबर एक है। इनको हम हल करेंगे, इनको हम हल करेंगे। देखो इसको ऐसे रखा, cosec theta plus cot theta बराबर एक बट्टे एक्स, और यहाँ पर है कॉसेक थीटा माइनस के कॉट थीटा बराबर एक्स। हमें किसका मान निकालना है, हमें कॉसेक थीटा का मान निकालना है। कॉसेक का मान निकालना है तो इसको जोड़ दो, तो यहाँ से आ जाएगा टू कॉसेक थीटा एक बट्टे एक्स प्लस एक्स, ठीक है, L C M x one plus x square, ये ये टू इधर मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, तो one plus x square upon two x, option number C हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फिफ्टी क्वेश्चंस हमारे हो चुके हैं, कितने हो चुके हैं, फिफ्टी क्वेश्चन हो चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में हम पार्ट वन कर रहे हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर हमने फिफ्टी क्वेश्चन को एकदम डिटेल में सॉल्व किया है, ठीक है, एक एक क्वेश्चन को सॉल्व किया है। पार्ट टू में जो बचे हुए सौ क्वेश्चन और पचास क्वेश्चन है वो करवा दूंगा कल। तो आपको सबसे पहले काम क्या करना है, आपको पूरी एन सी ई आर टी अच्छे से पढ़नी है, जो कि मैंने पूरा करा रखा है फ्री में, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा प्लेलिस्ट की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा रखे हैं सब्जेक्टिव, वो भी मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन पे। इंपॉर्टेंट चैप्टर वाइज, ये तो सौ है, मैंने हर चैप्टर के सौ क्वेश्चंस करा रखे हैं एम सी क्यूज, ये तो कुछ भी नहीं है, सो वो भी मैंने करा रखा है, वो भी लिंक्स मिल जाएंगे आपको डिस्क्रिप्शन में। चैनल पर डेली इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड हो रही है, उसको ज़रूर देखें। अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके अपना नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लो, ठीक है, और हर जगह इस वीडियो को शेयर कर दो। जय हिंद, अपना ख्याल रखो।